आज मैं बना रहे हूं मैक्रोड़ी और नुटिला की सब्जी यह मैक्रोड़ी है और यह डूटिला सब्जीv में रख प्याज यह हरी मिर्ची शिम्ला मिर्च हरी नंभी ग्टीवी यह चींज कीसिए यह टोमाटो सॉस काली मिच्ची, सोया सौस, तेल और नमक, मैंने तेल पहले कड़ाई में गरम करने के लिए रख दिया था, अब मैं सबसे पहले डालूंगी प्याच, तेल गरम हो चुक है, अब मैं इसमें प्याच डालूंगी, इसको मैं ज्यादा लाज नहीं करना है, इसे हलके ही रख से, उसके बाद मैं शिम्रा मिच्च डालूंगी इसमें, अब तोनों को हलके से, मैं भूनूंगी ज्यादा नहीं भूनूंगी इसको, अच्छे से भून लिया है, ज्यादा नहीं भूनना इसको, तो प्राइल प्रैमें उसमें ख़ल से नंपार के लाएख दो आ साफ। कि म्लीट रखा वह द्याइद गाल नमक दाल के इसको वायल करके रखा वा था पहले मैं डीटिला को पाल के से बून लूँगी जब यह हलके सी भून जाएक उसके बाद मैं मैकरोणी डालेंगी इसमें मैंमे इसमें मैकर्ओनी डालनी है ? मैंने इसमें मैकरोणी डाल दी ज्यों उबालके रिकीूरी थी नमक तेल के साथ यह देखिए मैंने साई डालती इसमें यह देखिए अब मैं इसमें बारे-बारी से मसाली डालूगी सबसे पहले मैं डालूगी नमक नमक का मैं आधा चमच लूगी क्योंकि सब में नमक है इसलिए मैं इसके आधा चमच नमक का उसके बार यह चिंग की सॉस है यह मैं दो चमच चिंग सॉस डाल दी और उसके बार मैं यह तोया सॉस और यह सोया सॉस और यह टमाटो सॉस डालूगी पहले मैं टमाटो सॉस डाल तोड़ी सी काली मिच टाल दूँगी इसमें आप जितनी इम खाते हैं अपनी डाल दीजिएगा मैं तो थोड़ी से डाल दूँगी अब मैं अच्छा से अच्छा कलर आ रहा है अगर आप चाहें तो इसमें हलकी सी चीनी भी डाल सकते हैं कि अच्छा कलर आया है वाई इसमें इसको तो मिनिट में घुमा लूंगी यह देखिए मैंने सौरी सॉस बगरा सब इसमें डाल दी इस देखिए कि अच्छी बनी है आप देख से किती बड़ी अश्प बनी है मुटिला और मैकरोनी वसक्राइब इसको रोटी बनाके इसको फिलिन करके इसको डालके बना सकते हैं अब मैं गैस बन कर दूँगी यह देखिए किती अच्छी बनी है मैकरोनी न्यूटिला